में सूखे मसाले डालेंगे खुशबू के लिए और
सर्वस्वात्रि हरिदेवी नारायणी नमस्तुते सर्व।
बाय बाबू मैं
सुबह में पूजा वगैरह हो गई है।
हेलो नमस्ते, welcome back to my channel. मैं काजल आप सबका स्वागत करती हूँ। और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं। और आप लोग सोच रहे होंगे कि सुबह सुबह ही सब्जी बनाना शुरू कर दी है, तो हाँ, आज मैं सुबह सुबह सब्जी ही बना रही हूँ क्योंकि आज है ट्यूसडे, मंगलवार, और मेरे हस्बैंड का फास्टिंग रहता है। तो मैं सोची कि पहले सारी चीज़ें नमक की बना के हटा देती हूँ और उसके बाद किचन की सफाई करके तब जो भी दूध वगैरह उबालना होगा बॉयल करूँगी। तो आज लड़के का है स्कूल में छुट्टी और लड़की जाएगी मेरी स्कूल, तो paneer की सब्ज़ी इसलिए बना रही हूँ कि दोपहर में भी चलेगा। थोड़ा सा तो आलसपन आ ही जाता है ना, अगर जिस दिन हस्बैंड लोगों को खाना नहीं रहे तो उस दिन आदमी पता नहीं क्या हो जाता है, हम लोगों को आलस हो जाता है। तो इसलिए शॉर्टकट में एक ठो सब्जी बनाऊंगी और यही सुबह में और दोपहर दोनों टाइम चलेगा। तो चलिए सब्जी भी बन गई है और इधर रोटी भी बन ही रहा है, बन ही गया है, एक तो है, तो आप टेस्ट कीजिए। ये है ब्रेकफास्ट। तो मैं लड़की के लिए निकाल रही थी, तो मैं सोची कि एक ठो ज़्यादा निकाल के आपको भी दे दूँ।
बाय बाबू मैं
महालक्ष्मी नमः। शरणागतिनाथ परित्राण परायणे सर्वस्वात्रि हरिदेवी नारायणी नमस्तुते सर्व।
और ये पूजा करते समय बहुत डिस्टर्ब करते हैं, कभी जल का लोटा चाहिए, कभी कुछ चाहिए, कभी घंटी चाहिए।
माता पिता तमेव।
और देखिए जब मैं टीका लगा रही हूँ तो ये मुझे भी लगाएंगे टीका। और प्रसाद वगैरह मैं दे रही हूँ अपने हस्बैंड को, और मेरे हस्बैंड ड्यूटी जा भी रहे हैं क्योंकि उनका लेट हो रहा है।
सुबह में पूजा वगैरह हो गई है, मैं भी नहा वहा ली हूँ अच्छे से। और इन्हें देखिए,
और ये आज बजरंग बली बन गए थे, सिंदूर उंदूर सारा लगा के। नीचे मैं उतारी खेलने के लिए, पूरा सिंदूर छीट दिया यहाँ पे। देखिए कितना लाल लाल हुआ पड़ा है। मैं सारा पोछ ओछ करके हटाई और दो तीन झापड़ भी दी। सिंदूर से क्या खिलवाड़ है भाई, ये अच्छी बात नहीं है। तो थोड़ा सा मेरे से ये है, गुस्से में है। तो मेरे हस्बैंड ब्रेकफास्ट में आपका दही और गुड़ लिए हैं और मैं चल रही हूँ रोटी सब्जी लूँगी। और आज है मंगलवार, तो मंगलवार को ना मैं बहुत ही कम चीज़ें बनाती हूँ और बुधवार को बहुत सारा। तो आज मंगलवार है और मेरे हस्बैंड का फास्टिंग है, तो सब्जी बनी हुई है वो मैं ले लूँगी। तो आज का ब्रेकफास्ट है मेरा दही, रोटी और सब्जी। तो चलिए नाश्ता करते हैं पहले, ठीक है, फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ। तो इसके लिए हम मेजरमेंट के साथ ये दो कटोरी एकदम बराबर है। इसमें ये चना का दाल है और ये अरहर का दाल है, इसे हम तूर दाल भी कहते हैं। तो इसे हम अच्छे से, ठीक है, तो धोने के लिए हम दोनों मिक्स कर देंगे।
और दोनों ही दाल एकदम अच्छे से रगड़ रगड़ के धोएंगे ताकि इसमें का जितना भी पॉलिश अनपॉलिश जो भी है उसका सारा स्टार्च निकल जाए। और इसको सोख करके नहीं रखेंगे, तो हम इसे रख देंगे पहले कुकर में। उसके बाद एक टमाटर का हाफ हाफ करके मैं रख रही हूँ।
ये एक ठो मीडियम प्याज है जिसको चार टुकड़ों में मैं काट ली हूँ। और ये चार लहसुन की कलियाँ डाल दीजिए। हरी मिर्च को इसमें चीरा लगा के डाल दीजिए। चीरा लगाने से क्या होता है ना, इसका अच्छा फ्लेवर आता है। में सूखे मसाले डालेंगे खुशबू के लिए और अच्छा फ्लेवर के लिए। तो ये है लौंग, लौंग डाल दे रही हूँ मैं। और तेज पत्ता देखिए एकदम साफ करके, बहुत सारे तेज पत्ते आते हैं ना जो साफ नहीं रहते हैं, तो तेज पत्ता साफ करके रखें। और एक बड़ी इलायची तो डाल दिया हमने। और इसमें मैं डालूँगी पानी। पानी अपने मेजरमेंट के साथ रखें।
अब मैं इसमें नमक डाल दूँगी और नमक स्वाद अनुसार डालें, अपना अपना फ्लेवर है, अपना अपना टेस्ट है। अब हल्दी डाल दूँगी और कुछ नहीं करना है, आप ढक्कन बंद कीजिए और बंद करके बस इसे गैस पे चढ़ा दीजिए।
बनने के बाद कुछ ऐसा हुआ है और हम इसे एक बार चला के देखेंगे। तो देखिए एकदम अच्छे से गला हुआ है, ठीक है। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। दाल में तड़का के लिए मैं ऐसा कुछ नहीं ले रही हूँ, ना प्याज ना लहसुन, क्योंकि प्याज लहसुन टमाटर हर चीज़ उसमें डाला हुआ है और हींग मैं उसमें डालना भूल गई थी, इसलिए तड़के में डाल रही हूँ। तो तड़के में मैं जीरा डाल रही हूँ, हींग और गोटा लाल मिर्च और कसूरी मेथी। और आँच मतलब ना एकदम तेज़ है कि देखिए उसमें आग पकड़ रहा है, इसी का तो फ्लेवर है, यही तो एकदम टेस्टी बनाएगा उसे। और थोड़ा थोड़ा आग लगने लगे तो बस गैस बंद कीजिए। और लास्ट में, सबसे लास्ट मिनट में मैं रेड चिल्ली डाली हूँ ताकि काला ना पड़े वो, और उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और कलर भी बहुत अच्छा आता है। ऐसे ही इजी और सिंपल recipe के लिए आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और पुराने हैं तो thank you so much. I hope आप सबको बहुत अच्छा लग रहा है। और ये दाल आप एक बार ज़रूर बनाइए, बहुत ही इजी और सिंपल है। यही दाल ठो रेस्टोरेंट में, होटल में जाइए तो दो सौ ढाई सौ के मिल रहे हैं। तो I hope आप सबको पसंद आया हो। Thank you so much, bye bye.